आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी आप Vibro AI का फ्री में कैसे यूज करेंगे दो मिनिट की वीडियो है इस वीडियो में मैं आपको 100% सिखा दूँगी कि आप इस वेबसाइट का फ्री में कैसे यूज करेंगे तो आए सीखते हैं और अगर आप हमारे चैनल पर नए वेबसाइट का एप्लिकेशन ओपन कर लेते हैं यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीके का इंटरफेस है इस वाली वेबसाइट का एप्लिकेशन आप इसकी वेबसाइट भी यूज कर सकते हैं और एप्लिकेशन भी यूज कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन में यहां पर आप देख सकते हैं जो वीडियो मैंने ड्राफ्ट की है और जो वीडियो मैंने क्राइट की है इनके बाद में और वीडियो नहीं बना पा रही हूँ जैसे कि मेरी ये वीडियो है आप इसे प्ले करके सुनकर देख लेंगे यहाँ पर मैंने एक वीडियो जन्रेट की थी यहाँ पर आप देख सकते हैं background, AI voice और music, stickers और यहाँ पर सभी कुछ available है यहाँ पर हम इस तरीके का options आ रहा है अगर हम इस पर click करते हैं 3 dot पर यहाँ पर हम अपने drafts इस वाली वीडियो को open करेंगे और यह जो subtitle से इन्हें हम off कर देंगे देन हम इसे export कर लेंगे वोईस हमारी वही रहेगी सिर्फ हमें export कर लेना है आपने जो already वीडियो बनाई हुई है आपको सिर्फ वही export कर लेनी है चाहे वो किसी भी topic पर हो आपको इसे download कर लेना है अपने mobile phone में इस तरीके से युद्ध का आज 27 वा दिन है यहाँ पर 27 दिनों में इस्राइल ने गाजा पती पर हश्राइब कुछ भी वो speaking कर रही हो AI voice सो आपको उसे download कर लेना है सो इस तरीके से मैंने इसे gallery में safe कर लिया है इसके बाद आपके पास जो script है आपको उसे कर लेना है copy आप जो अपनी video बनाना चाहते हैं आप जिस भी topic पर वीड़ियो बनाना चाहते हैं AI अवदार्त है आपको स्क्रिप्ट को कर लेना है कॉपी देना आपको Google ब्राउजर को ओपन करना है इस तरीके से यहाँ पर मैंने Google ब्राउजर ओपन कर लिया है एंड सर्च पार में हम टाइप करेंगे टैक्स टू स्पीच और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक का लिंक नीचे डिस्क्रेप्शन में है आप डाइरेक्ली इन वेबसाइट पर आ सकते हैं तो यहाँ सा आप फ्री में टैक्स्ट को स्पीच में करा सकते हैं यहाँ पर आप इसे MP3 कर लीजे और यहाँ पर खाली बॉक्स में आपको अपनी स्क्रिप्ट पैस्ट कर देनी है यहाँ पर मैंने स्क्रिप्ट पैस्ट कर दी है देन क्रेट ओडियो पर आपको किलिक कर देना है यहाँ पर हमारी ओडियो जंडेट हो रही है यहाँ पर थोड़ा सा लोडिक टाइम लेगा एक दो सेकेंड और यहाँ से आप इसे प्ले करके सुन लेंगे देन थरी डॉट पर किलिक करके आप इसे डाउन्लोड कर लेंगे तो इस तरीके से आपको अपनी स्क्रिप्ट को स्पीच में कानवर्ट करा लेना है इसके बाद आपको कोई भी एडिटिंग एप्लिकेशन ओपन कर लेना है यहां पर मैं इंसोर्ट एप्लिकेशन यूज़ कर लेती हूं यहा प्लइस पर क्लिक क करेंगे और यहां से हम background इसलिक्ट कर लेंगे जो हम अपनी वीडियो में रखना चाहते हैं आप कोई सबी playground रख सकते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं canvas यहां से आप size select कर सकते हैं आप जिस size में वीडियो बनाना चाहते हैं देन आप सही पे टिक कर दें, इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरीगे से यह हमारा बेक्ग्राउन तैयार है, आप चाहे तो ब्लैंक भी रख सकते हैं, देन आप यहाँ पर देख सकते हैं, टैक्स्ट, श्टिकर्स, फिल्टर्स, पीप, स्पिल्ट, डिलीट, वाइस, वेल्जूंग, बेक्ग्राउंड, स्पीड और बहुत सारे आपसंस अवेलबल हैं यहाँ पर आपको यहाँ पर पीप वाले आपसंस पर किलिक करना है यहाँ पर आप देख सकते हैं जो रैड इस तरीके सा आइकन लिकरा है, इस स्क्रीन पर आपको इसे फोलो करना है यहां से हम वीडियो सेलेक्ट कर लेंगे यह हमने वीडियो सेलेक्ट कर लिये इसे मैं कर लेती हूँ जूम जूम करने के बाद आप यहां पर नीचे देखेंगे यहां पर लिखा है क्रोमा आपको यहां पर किलिक करना है और यहां से आपको green वाला area select कर लेना है इस तरीके से और यहां से आप chroma key key speed को इस तरीके से कर दीजे यहां से हमारा green background अच्छी तरीके से पूरा हाट चुका है अब आप इस स्क्रीन पर adjust कर दे इस तरीके से मैंने इस स्क्रीन पर adjust कर दिया है और आप इसे प्लेटर के देखेंगे तो हमारी वही पहली वाली वोईज यहां पर सुनाई दे रही है तो इसके लिए आप इसकी जो ओरिजनल वोईज हैं इसे हम कर देंगे बिलकुल zero तो यहां पर वैल्जुम पर आएंगे और यहां से हम इसे zero कर देंगे और सही पर हम टिक कर देंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हम सही पर टिक कर देते हैं इस तरीके से और देन यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लिखाए music आपको यहाँ पर किलिक करना है music पर यहाँ पर आ जाएंगे music यहां पर my music पर आएंगे और यहां से हम अपनी audio select कर लेंगे जो हमने text को speech में convert किया था यहां से हम use कर लेंगे और अब आप इसे play करके सुनकर देखेंगे आपको बिल्कुल यही लगएगा जैसे कि यही speaking कर रही है आपने इसी से बुलवाया है यह script आपको इस तरीके से text को speech में किसी होर website से convert करा लेना है और आपको यहां पर add कर देना है और इसकी original voice को आपको slow कर देना है यहां पर सही कर देंगे और हमें अपनी video की length बढ़ानी है जैसे हमारे इसकी video की length कम है तो इसको हम duplicate कर लेंगे यहां पर आप लिखा हुआ देख सकते हैं पीपर जाएंगे देन आप इसे duplicate कर लेंगे तो आप इस तरीके से अपनी video की length भी बढ़ा सकते हैं आप चाहे तो 5 मिनट की, 10 मिनट की, 6 मिनट की और 50 मिनट की आप जितनी length बढ़ाना चाहते हैं आप बढ़ा सकते हैं unlimited length आप यहां से बढ़ा सकते हैं तो इस तरीके से मेरी video ready है और देन आपको insert का watermark remove करना है and free remove पर हम click कर देंगे click करने के बाद आप इसे video को save कर लेंगे और अब आप यह video play करके देख सकते हैं हमारी video किस तरीके से तयार हुई है हाँ से मैंने save कर लिया और आप इसे play करके देख लें आज की video में मैं आपको बताऊंगी आप Vibro AI का free में कैसे use करेंगे दो मिनिट की video है इस video में मैं आपको 100% सिखा दूंगी कि आप इस website का free में कैसे use करेंगे तो आइए सीखते हैं और अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो please video को like और channel को subscribe जरूर करे ताकि हमारी आने वाली information सीधा आप तत पहुंच सके I hope you like this video If you like this video, so please like share and subscribe this channel Thanks for watching we meet next video, bye bye